So okay this is me Sanjeet और आपको स्वागत है मेरे चैनल के और एक नए वीडियो में। तो आज हम लोग इस वीडियो में कुछ ट्रिक्स के बारे ट्रिक्स के ऊपर डिस्कस करेंगे। मैं आपको कुछ ट्रिक्स बताऊंगा और वो रिलेटेड होगा ब्राउज़र है इंटरनेट के ऊपर। अगर आप अगर आप क्या आजकल सबको इंटरनेट ब्राउजिंग यूज़ करते हैं और ओके सो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, मेरे चैनल को प्लीज़ आप सब्सक्राइब कर ले और मुझे Instagram में भी फॉलो कर ले अगर आप चाहते हो, और बट चैनल को सब्सक्राइब करना ज़रूरी है। <laughs> तो जैसे कि अभी अभी जो ये कोविड चल रहा है, पेंडेमिक चल रहा है, अभी सब कुछ ऑनलाइन हो चुका है। अभी स्टडीज़ से लेके जॉब तक ऑनलाइन हो रहा है, मतलब वर्क फ्रॉम होम हो रहा है, स्टडी फ्रॉम होम हो रहा है। तो ऐसा केस में बहुत होता है कि आपको नोट्स कॉपी करना पड़ता है, ये कॉपी करना पड़ता है। तो आजकल अभी सब कोई पेन और कॉपी लेके तो घूम नहीं सकते, मतलब रह नहीं सकते। तो आप एक यूज़ कर, आप एक ट्रिक की मदद से आप ये काफ़ी आपको हेल्प हो जाएगा। जो ट्रिक है, अब इससे क्या मदद होगा आपको, मैं आपको बता दूं। जैसे कि अगर आपको कोई नोट्स लेना है अपने दोस्त के पास से, आपको कोई नोट्स लेना है और आपके उस आपने उसके घर में चले गए, है ना, और आप कॉपी पेन ये सब मतलब पसंद नहीं करते, आप चाहते हैं कि मैं डायरेक्ट मैं कंप्यूटर लैपटॉप लेते आता, मैं डायरेक्ट टाइप कर लेता, क्योंकि मुझे पीडीएफ फॉर्म में स्कूल को सबमिट करना है, या मैं टैब लेके आता, टैब में डायरेक्ट टाइप कर लेता, है ना। तो उस केस में आप क्या यूज़ कर सकते हैं, आप अपना क्रोम ब्राउज़र है उसको यूज़ कर सकते हैं। अपना दोस्त का कंप्यूटर में आप अपना आपका दोस्त का कंप्यूटर में आप क्रोम ब्राउज़र खोल खोल सकते हो, मतलब खोल लो। फिर वहाँ पर सर्च बार में आपको लिखना है प्रोटेक्टेड टेक्स्ट, जो है P R O T E C T E D, protected text dot com. Protected text dot com के बाद आपको देना है एक बार स्लैश, फिर आप अपना नाम लिख दे और अगर अंडरस्कोर देने के बाद आप कोई भी सब्जेक्ट लिख सकते हैं। जैसे कि आपको साइंस का नोट्स कॉपी करना है ना, तो S C I E N C E science का नोट कॉपी करने के बाद मैं अभी साइंस नहीं दूंगा क्योंकि मैं पिछले सेकंड टाइम पहले भी मैं साइंस दिया था, तो मैं आपको बता दूंगा क्यों नहीं दिया। मैं मैं अभी यहाँ पर इंग्लिश दे दूंगा, E N G L I S English. ये लिखने के बाद आपको जो मेन है वो है आपका ये प्रोटेक्टेड टेक्स्ट डॉट कॉम, और स्लैश के बाद आप कुछ भी देख सकते हैं। आप अपना सब्जेक्ट का नाम, आपका नाम, आप अपना नाम और सब्जेक्ट का नाम कुछ भी देख सकते हैं आपके याद के लिए मतलब। फिर यहाँ पर आपको एंटर दबाना है। जैसे आप एंटर दबाते हो तो कुछ इस तरह खुल जाएगा। तो यहाँ पर लिखा लिखा रहेगा Sanjeet English create a site. यहाँ पर आप क्रिएट साइट लिख दें तो अब बिल्कुल यहाँ पर नोट पैड जैसा खुल गया, देख सकते हो। यहाँ पर आप लिख सकते हैं hello this is my प्रोजेक्ट, है ना। यहाँ पर आप लिखने के बाद यहाँ पर आप सिंपली जो यहाँ पर सेव का बटन है, सेव का बटन में क्लिक करने के बाद आपको ध्यान रखना पड़ेगा, आप अपना पासवर्ड क्रिएट करना पड़ेगा। चलिए मैं पासवर्ड दे देता हूँ वन टू थ्री फोर और रिपीट पासवर्ड में भी वन टू थ्री फोर, तो दोनों पासवर्ड मैंने दे दिया और कर दिया सेव, है ना। और ये तो सेव कर लिया। अभी आप सोच रहे होंगे मैं अभी मैं घर में घर चला जाऊंगा तो उसको मैं कैसे लूँगा, तो आपको अभी सिंपली वही टाइप करना पड़ेगा जो आपने टाइप किया है, प्रोटेक्टेड, हाँ जो आ गया है ये आपको ये पूरा टाइप करना पड़ेगा। हालांकि मैं सेम कंप्यूटर में लिख रहा हूँ इसलिए ये ऑटोमेटिक आ गया ऑटो टाइप, बट आपका कंप्यूटर में ऐसा टाइप नहीं आएगा। आपको सिंपली जो जो आपने लिखे थे सेम टू सेम वैसे लिखना पड़ेगा और उसके बाद फिर से एंटर। इस बार जब आप एंटर करेंगे यहाँ मांगेगा आपको पासवर्ड, ये वही वाला पासवर्ड है जो अपना अपने आपका फ्रेंड के कंप्यूटर में टाइप किए थे, जो कि वन टू थ्री फोर। पासवर्ड देने के बाद डिक्रिप्ट दिस साइट करने के बाद hello this is my project, वही वाला सेम वाला टाइप निकल गया। यहाँ से आप सिंपली कॉपी कर सकते हैं, पेस्ट कर सकते हैं, प्रिंट कर सकते हैं, मतलब कुछ भी कर सकते हैं। और चाहे तो आप पासवर्ड भी चेंज कर सकते हैं और डिलीट भी कर सकते हैं, है ना। तो यहाँ पर भी अभी मेरे कंप्यूटर में मैं इसको कंप्लीट करूँगा, है ना। सो बस इतना ही, और उम्मीद करता हूँ ये ट्रिक आपको यूज़फुल लगी होंगी। तो बढ़ते हैं अपना सेकंड मतलब सेकंड ट्रिक के तरफ, है ना। सो ओके, अपना जो सेकंड ट्रिक है उसके लिए भी आपको एक क्रोम ब्राउज़र की ज़रूरत है। आप आ, कुछ भी यूज़ कर सकते हैं, आप ओपेरा भी यूज़ कर सकते हैं, आप फायरफॉक्स भी यूज़ कर सकते हैं। तो मेरे को काफ़ी अच्छा लगता है क्रोम ब्राउज़र, तो मैं इसका यूज़ करूँगा। ये बेसिकली कौन सा ट्रिक है, और आजकल का जो मतलब अभी का टाइम में बहुत कुछ वेबसाइट जो है बैन हो चुका है, या अपना जो आईएसपी है, इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर है, उन लोग ने भी कुछ वेबसाइट जो है बैन कर दिया है। जैसे कि कुछ का नाम बता दूँ तो पता नहीं है, जैसे अभी ओमेगल बंद है और फिर क्लब फैक्ट्री बंद है डॉट कॉम वाला, तो फिर मेरा आईएसपी से ये दोनों बंद है, पता नहीं क्यों ये दोनों वेबसाइट में हम विजिट नहीं कर सकते मेरा वाईफाई कनेक्शन से। लेकिन अगर फिर भी मैं चाहूँ और अब भी चाहूँ कि आप उस वेबसाइट में विजिट करो जिस वेबसाइट मतलब बैन है, जिसका जो वेबसाइट आपके आईएसपी ने बैन किया है, तो उसके लिए आपको सिंपली अपना आपका जो क्रोम ब्राउज़र उसको खोलना पड़ेगा। फिर सर्च बार में टाइप करना पड़ेगा Google G W Google translate T R A N A, फिर आपको देना पड़ेगा एंटर। एंटर करने के बाद आपका कुछ ये बॉक्स खुल जाएगा, लेकिन आपको यहाँ कुछ नहीं करना, आपको सिंपली यहाँ गूगल ट्रांसलेट में क्लिक करना है। गूगल ट्रांसलेट सो गए, वहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस तरह खुल जाएगा। यहाँ पर आपको टाइप करना है वो वेबसाइट का नाम, जिस नाम जहाँ आप विजिट करना चाहते हैं। याद रखिए लिंक मत पेस्ट कीजिए, जो लिंक ये होता है ट्रांसलेट ये वाला पेस्ट ना करें। अपना जो वेबसाइट का नाम है जैसे कि Amazon dot com dot in ऐसा टाइप का नाम आप यहाँ पर पेस्ट करें, जो कि मैं अभी एक वेबसाइट में विजिट करूँगा जो कि ओ एम, ये मेरा I S P से बंद है ये वेबसाइट, पता नहीं मैं क्यों विजिट नहीं कर पाता हूँ मेरा वाईफाई कनेक्शन से। यहाँ से मैं सिंपली विजिट कर पाऊँगा। यहाँ पर जैसे आप क्लिक टाइप करते हो तो जो अपना आर एच एस में राइट साइड हैंड में यहाँ पर लिंक आ जाता है, मतलब ये लिखा हुआ आ जाता है। यहाँ पर आप जैसे क्लिक करोगे तो ये रिडायरेक्ट हो जाएगा। देखो सिंपली बूम, ये खुल गया। यहाँ से आप ये पूरा वेबसाइट वेबसाइट को एक्सेस कर पाओगे और होपफुली आप कुछ यूज़फुल करोगे ये ट्रिक, मतलब ये ट्रिक यूज़ करके। <laughs> तो समझ पा रहे हो ना? ओके, तो उम्मीद करता हूँ ये भी ट्रिक आपके लिए काफ़ी यूज़फुल होंगे। और तो क्या अभी सो ओके अपना जो नेक्स्ट ट्रिक है वो भी क्रोम ब्राउज़र के ऊपर ही डिपेंडेंट है। तो अभी क्या होता है, अभी अब हम लोग अभी काफ़ी यूज़ यूज़ में लेते हैं अपना नोटपैड हो गया, वर्डपैड हो गया, तो काफ़ी मतलब कौन, अगर आप जैसे कि आप क्रोम ब्राउज़र में कोई काम कर रहे हो, यहाँ से फिर यहाँ पर जाओ, यहाँ पर कुछ वो करो, फिर जाके नोटपैड सर्च करो, फिर जाके वहाँ पर टाइप पेस्ट करो, तो उससे अच्छा मैं आपको एक तो सिंपल ट्रिक बता दूँ जो कि आप ब्राउज़र में रहते ही आप उसको यूज़ कर यूज़ में ले सकते हो। तो उसके लिए आपको कुछ नहीं करना पड़ेगा, मेरा डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है, उस लिंक को कॉपी करना पड़ेगा और सो ओके मेरे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है, उस लिंक को कॉपी करना पड़ेगा और सिंपली यहाँ पर आके पेस्ट करना पड़ेगा। और पेस्ट करने के बाद एंटर कर देना। एंटर करने के बाद देख सकते हो आप यहाँ पर जो निशान है, टाइपिंग का निशान आ गया। तो यहाँ पर मैं लिख सकता हूँ hello this is me Sanjeet. Okay so यहाँ पर आप लिख सकते हो और फिर इसको सेव कर सकते हो, जैसे नॉर्मल वर्ड पैड नोटपैड सेव करते हो, कंट्रोल प्लस एस से आप सेव कर सकते हो। तो हालांकि मैं अभी सेव नहीं करूँगा, मैं आपको दिखा दिया। तो आप इसको यूज़ में ले सकते हो। और अभी ये लिंक हर बार कॉपी करके रखना पॉसिबल नहीं है, तो इसमें मतलब इसके लिए एक सोल्यूशन है। अगर यहाँ जो आपका राइट साइड में ये स्टार दिख रहा है, आप इसको स्टार में क्लिक कर दो और यहाँ पर लिख दो नोटपैड, ये बुक बुक मार्क हो जाएगा। तो सिंपली आप वहाँ पर क्लिक करके आप क्या करेंगे, टैब लेके सिंपली आप यहाँ पर जो बुक मार्क आ गया नोटपैड में क्लिक करने से नोटपैड खुल जाएगा। ओके सो ये था मेरा फोर्थ, यस यस ये था मेरा फोर्थ फोर्थ ओके पता नहीं, ये था मेरा फोर्थ ट्रिक। और अभी मेरा और एक लास्ट ट्रिक बाकी है, शायद वो भी, शायद क्या वो भी क्रोम ब्राउज़र के ऊपर ही है। तो मेरा लास्ट ट्रिक के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सिंपली फिर से क्रोम ब्राउज़र खोलना पड़ेगा। तो इसमें एक जो गूगल का क्रोम का खुद का एक टाइमर देता है, हम लोग टाइमर यूज़ करते हैं काफ़ी, उसके लिए भी काफ़ी झमेला है, टाइमर उमर सर्च करो कौन करेगा इतना। तो उससे अच्छा आप गूगल में जाके गूगल टाइमर सर्च कर सकते हो। गूगल टाइमर सर्च करने के बाद एंटर करने के बाद यहाँ पर सिंपली आ गया। यहाँ पर आप इसको कितना घंटा, कितना मिनट, कितना सेकंड के लिए रख सकते हो। अगर मैं यहाँ पर थर्टी सेकंड के लिए रखता हूँ, यहाँ पर मैं स्टार्ट करता हूँ, देख सकते हो काउंटिंग स्टार्ट हो गया। इसका मतलब इसको फुल स्क्रीन भी कर सकते हो। सिंपल कितना मिनिमलिस्टिक मतलब अच्छा सा लग रहा है।
आप ये भी यूज़ कर सकते हो, मतलब कभी कभार कुछ ज़रूरत हो जाता है टाइमर का, कुछ वीडियो बना रहे हो आप, टाइमर चाहिए तो इसको भी यूज़ कर सकते हो। वैसे भी आजकल सब घड़ी में, वॉच में, फ़ोन में टाइमर तो आता ही है, बट कुछ डिफरेंट के लिए आप इसका हेल्प ले सकते हो। तो यहाँ पर आपको स्टॉप वॉच भी मिल सकते मिल मिल जाता है, स्टॉप वॉच, और यहाँ पर टाइमर भी, और बस। तो ये था फिफ्थ, ये था लास्ट ट्रिक मेरा। उम्मीद करता उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होंगी और आई होंगी, और तो ज़रूर से लाइक करें वीडियो को, सब्सक्राइब करें चैनल को और शेयर करें अपने फ्रेंड के साथ। तब तक मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।